दोस्तों आज के हमारे इस video का टॉपिक ELECTRICAL interview question के ऊपर है। दोस्तों यह क्वेश्चन है कि why transmission line voltage is high, यानी हमारी जो ट्रांसमिशन की जो लाइन होती है उसके voltage ज़्यादा क्यों होते हैं। दोस्तों देखो, आपसे इंटरव्यू के अंदर ये चीज़ भी पूछी जा सकती है कि उसके जो voltage है voltage ज़्यादा होने के क्या फ़ायदे हैं, और आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि उसके नुकसान क्या है। तो दोस्तों इस video के अंदर मैं आपको इसके फ़ायदे भी बताऊँगा और इसके नुकसान भी बताऊँगा। तो दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यह जान लेते हैं कि हमारा जब जनरेशन होता है, मतलब हमारी जहाँ पे बिजली बनती है, तो ये हमारा पावर प्लांट है, यहाँ पे जो बिजली बनती है वो कितने voltage पे बनती है। तो दोस्तों अधिकतर जो बिजली बनती है वो voltage होता है 6.6 kV या फिर दोस्तों 11 kV। मतलब दोस्तों हमारे जो पावर प्लांट होता है वहाँ पे 6600 voltage या फिर 11000 voltage के फॉर्म में हमारे बिजली को बनाया जाता है। पर दोस्तों अब वहाँ पे क्या करते हैं, हमारे एक स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगा देते हैं। अब स्टेप अप ट्रांसफार्मर का क्या काम होता है आपको पता है, वो क्या करता है हमारे voltage को ज़्यादा कर देता है। मतलब दोस्तों ये हमने एक ट्रांसफार्मर लगा रखा है, हमने इसके अंदर यहाँ पे 11 kV मतलब 11000 voltage दिए, और इसके जो आउटसाइड है यहाँ से हमको मिल जाएगा 220 kV मतलब 2,20,000 voltage. अब हम इस 2,20,000 voltage को हमारी TRANSMISSION LINE में उपयोग कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले इसके फायदे देख लेते हैं कि आखिर ये voltage ज़्यादा करने के हमको क्या क्या फायदे मिल रहे हैं। सबसे पहला जो हमको फायदा मिलता है वो मिलता है दोस्तों voltage drop से। दोस्तों voltage drop क्या होता है आपको पता है, जब भी हम कभी भी किसी केबल का सिलेक्शन करते हैं, हम हमारे TRANSMISSION LINE की भी बात नहीं कर रहे, हमारी कोई छोटी सी एक मोटर भी है ना, उस मोटर पर भी हम केबल का सिलेक्शन करते हैं तो हम उसके अंदर हमारे voltage drop को जरूर काउंट करते हैं, क्योंकि voltage drop दोस्तों एक बहुत ही जरूरी है। तो दोस्तों voltage drop क्या होता है, voltage drop सिंपल सा है, जैसे हमारे यहाँ पे एक पावर सप्लाई है और दोस्तों मैं यहाँ से एक वायर के थ्रू यहाँ पे इसको सप्लाई दे रहा हूँ। तो दोस्तों अगर मैंने यहाँ से इसको 220 voltage दी तो यहाँ पे जाने में कुछ voltage कम हो जाएंगे, यहाँ पे जाके 180 voltage ही रह गए। तो दोस्तों ये जो कितने voltage कम हो गए ये कहलाता है दोस्तों voltage drop. अब दोस्तों ये जो voltage drop होता है ये किस पे निर्भर करता है, ये होता है हमारा रेजिस्टेंस के कारण। रेजिस्टेंस क्या होता है दोस्तों, रेजिस्टेंस को काफ़ी सिंपल भाषा में आप ये समझ लीजिए, जैसे अगर आप कहीं पे गाड़ी चला रहे हो, ठीक है, कहीं पे आप बाइक चला रहे हो और आप जिस सड़क पे इस बाइक को चला रहे हो उस सड़क पे छोटे छोटे कंकड़ पड़े हुए हैं, तो वो कंकड़ छोटे छोटे पड़े होंगे तो उससे के कारण क्या होगा, आपकी जो स्पीड होगी गाड़ी की वो धीरे हो जाएगी। तो दोस्तों ये जो रेजिस्टेंस होता है ये रेजिस्टेंस भी यही काम करता है। आप ये समझ सकते हो जो वायर है उस वायर के अंदर हमारे छोटे छोटे कंकड़ पड़े हैं जो कि voltage को रोक देते हैं और voltage की स्पीड को धीरे कर देते हैं, जिससे voltage हमारा कम चले जाता है। तो दोस्तों इस रेजिस्टेंस के कारण ही हमारे voltage drop होता है। और दोस्तों अगर हमारा वायर ज़्यादा लंबा होगा, मतलब अगर आप कहीं पर गाड़ी चला रहे हो वो सड़क ज़्यादा लंबी होगी, तो दोस्तों रेजिस्टेंस भी उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा है। मतलब दोस्तों सिंपल सा है कि हमारी जो केबल होती है जो हम TRANSMISSION LINE में उपयोग करते हैं वो छोटी सी केबल नहीं होती है, वो काफ़ी लंबी होती है। कहीं कहीं पे तो दोस्तों 1000 किलोमीटर की दूरी पे भी हमारी केबल को ले जाया जाता है। तो दोस्तों वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे लेंथ इतनी ज़्यादा है और उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा रेजिस्टेंस काउंट हो गया। तो दोस्तों उस रेजिस्टेंस के कारण क्या होगा, हमारा voltage drop हो जाएगा। अगर हम यहाँ से अब ग्यारह kV भेजेंगे, अगर हम एक छोर से ग्यारह kV भेजेंगे और हमारे 500 किलोमीटर दूर उस केबल से यहाँ पे voltage निकालेंगे तो वो voltage कुछ बचेगा ही नहीं, और बचेगा तो इतना बचेगा कि वहाँ से हम कुछ लोड ही नहीं चला सकते। तो दोस्तों इस voltage drop से बचने के कारण ही हम क्या करते हैं, TRANSMISSION LINE में voltage को हाई करके भेजते हैं। दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ से TRANSMISSION LINE से voltage को हाई करके भेजूँ, मतलब ग्यारह kV की जगह दो सौ बीस kV भेजूँ, दो लाख बीस हज़ार voltage भेजूँ और मेरे यहाँ पे voltage drop नहीं होगा। दोस्तों voltage drop उस केस में भी होगा, पर दोस्तों जो voltage drop होगा उसके बाद भी हमारे जो voltage होंगे वो voltage यहाँ पे इनफ मिल जाएंगे और इतने मिल जाएंगे कि उससे हम आराम से लोड चला सकते हैं। और दोस्तों आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा, हमारी जो TRANSMISSION LINE होती है उसके अंदर हम दस परसेंट voltage drop लेके चलते हैं। दोस्तों TRANSMISSION LINE में voltage को हाई करने का हमको दूसरा फायदा मिल जाता है कॉस्ट के ऊपर। दोस्तों कॉस्ट के ऊपर कैसे मिलता है? दोस्तों सिंपल सी बात है, आप हमेशा से देखते आ रहे हैं कि तो अगर हमारा voltage बढ़ता है तो हमारा क्या होता है, करंट डायरेक्ट कम हो जाता है ना। अगर voltage बढ़ेगा तो करंट कम होगा। और दोस्तों ये voltage बढ़ने पे करंट क्यों कम होता है, अगर आपके मन में ये क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं इसके ऊपर एक डिटेल video बना दूंगा। तो दोस्तों इससे फायदा क्या होता है, अगर हमारा voltage बढ़ गया करंट कम हो गया तो इससे हमको फायदा क्या है? तो दोस्तों जितना ज़्यादा करंट होगा उतना ही हमको क्या करना पड़ेगा, मोटा तार को लगाना पड़ेगा, मतलब मोटे एक कंडक्टर को लगाना पड़ेगा। पर अभी तो हमारा voltage बढ़ने के कारण हमारा क्या करंट कम हो गया, तो करंट कम होने के कारण हम यहाँ पे एक पतला तार को भी लगा सकते हैं। और जो हमारा पतला तार होगा वो पतला तार हमारे मोटे तार की अपेक्षा काफी सस्ता होगा, जिससे हमको कॉस्ट वाइज काफी फायदा हो जाएगा। दोस्तों थर्ड और लास्ट फायदे की बात कर लेते हैं, फिर हम नुकसान की बात करेंगे। थर्ड फायदा सिंपल सा है दोस्तों, हमने अगर voltage को हाई करा तो हमारा पावर के जो लॉसेस होंगे, जो हमारी जो TRANSMISSION LINE के अंदर पावर के जो लॉसेस हो जाते हैं वो काफी हद तक कम हो जाएंगे। और अगर लॉसेस कम होंगे तो हमारी क्या होगा दोस्तों, हमारी जो TRANSMISSION LINE होगी उसकी एफिशिएंसी बढ़ जाएगी और एफिशिएंसी बढ़ने के कारण हमारा जो पूरा सिस्टम है इस पूरे सिस्टम की लाइफ बढ़ जाएगी, जो कि हमारे लिए काफी फायदेमंद है। तो दोस्तों फायदे की बात कर ली, अगर आपसे INTERVIEW के अंदर ये पूछ लिया कि हमारे TRANSMISSION LINE में voltage के हाई होने के क्या क्या नुकसान मिल रहे हैं, तो अब वो देख लेते हैं। दोस्तों सबसे पहला जो नुकसान हमको होता है वो होता है दोस्तों Insulator की जो साइज होती है वो साइज हमको इंक्रीज करनी पड़ती है। Insulator की साइज इसलिए इंक्रीज करनी पड़ती है क्योंकि हमारे जो Insulator होते हैं उसके अंदर आपने देखा है जो हमारी जो एक डिस्क होती है वो ग्यारह kv के हिसाब से होती है। तो अगर हमने voltage को बढ़ाया, अगर हमने यहाँ पे ग्यारह kv की जगह 33KV voltage को लगाया तो क्या होगा दोस्तों, हमको तीन डिस्क का उपयोग करना पड़ेगा और हमारी जो बड़ी ट्रांसमिशन की लाइन होती है उसके अंदर भी हमको बड़े Insulator का उपयोग करना पड़ेगा, जो कि थोड़ा कॉस्टली होता है। सेकंड जो हमको disadvantage होगा दोस्तों वो होगा स्विच गियर और जो सर्किट ब्रेकर होता है वो हमको High voltage रेटिंग के लाने पड़ेंगे। जो सर्किट ब्रेकर High voltage के आते हैं ये काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होने के कारण ये काफ़ी ज़्यादा महंगे होते हैं। थर्ड नुकसान दोस्तों हमको ये होगा कि हमको जो टावर होते हैं, जो हमारे जो TRANSMISSION LINE में हमने जो टावर उपयोग करें, इन टावर का हमको क्या करना पड़ेगी, इसकी हाइट हमको बढ़ानी पड़ेगी। हाइट इसलिए बढ़ानी पड़ेगी, अगर हमने हाइट नहीं बढ़ाई तो हमारे जैसे ग्यारह kV की हाइट तो काफ़ी नीचे होती है, अगर हमने इसी में ही 400KV को निकाल दिया तो दोस्तों हमारा ये क्या होगा, ये हमारा लाइन टू ग्राउंड फॉल्ट हो जाएगा। मतलब जो हमारी जो लाइन है ये लाइन तो जमीन के काफ़ी पास में है, तो ये ज़्यादा पास होने के कारण हमारा ग्राउंड के साथ फॉल्ट हो सकता है। तो इसलिए दोस्तों हमको टावर की साइज को भी बढ़ाना पड़ता है। चौथा और आखिरी नुकसान आपको INTERVIEW के अंदर जरूर बताना वो है दोस्तों कोरोना लॉसेस के ऊपर। अगर हम कहीं पे TRANSMISSION LINE के अंदर voltage को बढ़ाते हैं तो उसके कारण हमारे जो corona effect होता है वो corona effect बढ़ जाता है। दोस्तों corona effect क्या होता है, कैसे कम किया जाता है, इसके होने वाले नुकसान, इसके फायदे, इन सब के ऊपर दोस्तों मैंने एक काफ़ी अच्छी आर्टिकल अपलोड कर रखा है जो कि हमारी वेबसाइट पर है। अगर आप वो देखना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर जाके जुड़ सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपके TRANSMISSION LINE में voltage के हाई होने के क्या फायदे हैं और क्या नुकसान है, इसके बारे में सारे जवाब मिल गए होंगे। दोस्तों अगर आप कहीं पे ELECTRICAL या फिर मैकेनिकल फील्ड के अंदर पढ़ाई या फिर जॉब कर रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना है कि हमने एक वेबसाइट स्टार्ट करी जिसका नाम है W W W dot engineering Dost dot com.
दोस्तों इस वेबसाइट पे आपको काफ़ी अच्छे हिंदी में ELECTRICAL और मैकेनिकल से जुड़े आर्टिकल मिलेंगे। और दोस्तों आपको यहाँ पे जो भी आर्टिकल मिलेंगे वो इतने आसान शब्दों में होंगे कि यहाँ पे कोई आठवीं दसवीं क्लास के लड़के भी जाके इनको पढ़ते हैं तो वो भी अच्छे से ELECTRICAL और मैकेनिकल समझ जाएंगे। तो दोस्तों एक बार आप हमारी वेबसाइट से जरूर जुड़िए, इसका नाम है इंजीनियरिंग दोस्त डॉट कॉम। इसके लिए दोस्तों आप गूगल पे जाके सर्च मार सकते हैं इंजीनियरिंग दोस्त डॉट कॉम। और दोस्तों आपको वेबसाइट कैसी लगी प्लीज़ वहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस video के प्रति या फिर ELECTRICAL से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। ELECTRICAL वीडियोस अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।